नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है कार्यपत्रक 31 में। आज हम त्रिभुज और उसके गुण के विषय में बात करेंगे। त्रिभुज के प्रकार, त्रिभुज की भुजाओं के अनुसार, कोणों के अनुसार हमें इस सारणी को पूरा करना है। पहले आप इस सारणी को पूरा करो। आपको पता है भुजाओं के आधार पर हम त्रिभुज को बोलते हैं विषम बाहु त्रिभुज, जिसकी तीनों भुजाएँ अलग हैं एकदम। समद्विबाहु त्रिभुज जिसकी दो भुजाएँ एक जैसी हैं, एक जैसे माप की हैं। समबाहु त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएँ एक माप की हैं। और कोणों के अनुसार हम उसको न्यून कोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज और अधिक कोण त्रिभुज बोलते हैं। यानी एक ऐसा त्रिभुज जिसमें सब कोण न्यून कोण है, समकोण यानी जिसमें एक कोण समकोण है और अधिक कोण जिसमें एक कोण अधिक कोण है। सारे कोण अधिक नहीं हो सकते, सारे कोण समकोण नहीं हो सकते। तो अगर हमें इसे टेबल पूरा करना है, हम ये देखते हैं क्या समद्विबाहु त्रिभुज न्यून कोण हो सकता है। हाँ, समद्विबाहु त्रिभुज में न्यून कोण त्रिभुज बन सकता है। समद्विबाहु त्रिभुज बनाए तो वो समकोण त्रिभुज भी हो सकता है। कैसे? जैसे आपने एक त्रिभुज लिया, अगर ये नब्बे डिग्री का है तो ये दोनों पैंतालीस पैंतालीस हो सकते हैं, ठीक है, ये बन सकता है। आप ये देखो कि एक त्रिभुज आप बनाओ समद्विबाहु, आप उसमें एक अधिक कोण भी बना सकते हो। एक जैसे आपने सौ का बना लिया, ये अगर सौ का है तो ये दोनों चालीस चालीस के बन सकते हैं, तो ये समद्विबाहु बनेगा। तो यानी समद्विबाहु त्रिभुज में तीनों तरह के कोण बन सकते हैं, आप बना के देख सकते हो उसको, न्यून कोण भी, समकोण भी, अधिक कोण भी। और समबाहु जिसकी तीनों भुजाएँ एक जैसी हैं उसमें सिर्फ न्यून कोण त्रिभुज ही बनेगा, तीनों ही न्यून कोण होंगे, एक भी अधिक कोण और समकोण त्रिभुज नहीं बन सकता। आप बना के देखो, समबाहु का मतलब है तीनों भुजाएँ बराबर, तीनों भुजाएँ बराबर तो तीनों कोण बराबर, और तीनों कोण बराबर का मतलब है बस साठ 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 ही हो सकता है, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का जोड़ 180 होना चाहिए, है ना। याद है ना आपको, त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री। किसी त्रिभुज का बाह्य कोण कि, किसके बराबर होता है, दो अंतःकोणों के योग के बराबर होता है, ठीक है। जैसे अगर आप एक त्रिभुज ले रहे हो, याद है पीछे करा गया ये काम, एक त्रिभुज लिया बाहर की तरफ निकाला तो ये बाह्य कोण हुआ, ये दो अंतःकोणों के योग के बराबर होता है, ठीक है। इस पे आधारित आपको कई प्रश्न करने हैं। आगे देखते हैं हमारे पास क्या है। देखिए, प्रत्येक त्रिभुज में अज्ञात कोण को ज्ञात ज्ञात करना है, आपने ढूंढना है और त्रिभुज की संख्या को सही तौर पे लिखना है, सही तीर पे लिखना है। जैसे ये त्रिभुज देखा, अंदर वाले कोण जो है ये आपके पचास और चालीस है, आपको बाहर का कोण निकालना है, बाह्य कोण। अभी आपको क्या बताया गया था, बाह्य कोण दो अंतःकोणों के योग के बराबर होता है, तो ये दो आपके अंतःकोण है, इसका योग निकालो, योग यानी प्लस करो, जब इनको प्लस करोगे तो क्या आएगा, नब्बे, यानी एक्स होना चाहिए नब्बे, ठीक है। अभी एक्स नब्बे है तो नब्बे कहाँ पर है आपके पास, नब्बे देखिए ये नब्बे है, तो यहाँ पर आप एक लिख देंगे, एक है, ठीक है। अब यहाँ पर जो इनको देखिए, ये सम, ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल होता है, यहाँ पर ये समकोण होता है, ये नब्बे हो गया, ये नब्बे है, ये बीस है, तो ये कितना होना चाहिए, तीनों का जोड़ एक सौ अस्सी है। अगर आप ये नब्बे है, ये बीस है, तो दोनों को जोड़ के आ गया एक सौ दस, एक सौ अस्सी से घटा दो तो ये तुम्हारा कितना हुआ सत्तर, तो एक्स होना चाहिए तुम्हारा सत्तर, तो सत्तर डिग्री आपका इस, इस त्रिभुज पे आ जाएगा इसका नाम, इस तीर पे इसका नाम आ जाएगा चार।
ठीक है, अब यहाँ पे देखिए ये बाह्य कोण है, बाह्य कोण दो अंतःकोणों के योग के बराबर होते हैं, इन दोनों को जोड़ो, पचास और साठ आ गया आपका एक सौ दस, तो एक्स का माप हुआ एक सौ दस, एक सौ दस आपका इधर लिखा है तो इस पर तीर नंबर तीन, तीन लिख देंगे त्रिभुज का नाम। ठीक है, अब यहाँ पे पचपन और साठ इन दोनों को जोड़ो और एक सौ अस्सी से घटाओ, तो इन दोनों को जोड़ोगे तो आएगा एक सौ पंद्रह, पाँच छः और पाँच ग्यारह, एक सौ पंद्रह, एक सौ अस्सी से घटाओगे तो ये आएगा पैंसठ, एक सौ अस्सी से एक सौ पंद्रह को घटाओगे, दस में से पाँच गए पाँच और ये पैंसठ, तो एक्स का मान आ गया पैंसठ, तो पैंसठ कहाँ है तुम्हारा, ये लिखा, तो इस पर तीर नंबर दो। ठीक है, तो जो जो उत्तर आ जा रहा है वो तीर पे हम निशान डालते जा रहे हैं। पैंसठ उत्तर आया तो इस तीर पे यहाँ पे दो लिख दिया, सत्तर उत्तर आया, इसका उत्तर आया चार का, तो यहाँ चार लिख दिया इस तीर के ऊपर, ये यहाँ पर एक क्योंकि एक का आंसर है, ठीक है, तीन का आंसर तो इस तीर पे तीन का निशान। ठीक है, इस तरीके से पता कर लिया हमने। मेरे कमरे की खिड़की की रूपरेखा है, ये कमरा है आपका, यहाँ पे इस त्रिभुज के अंदर हम देख रहे हैं ये तीस है, तो ये दोनों दो बराबर होने चाहिए, तो क्या माप रखें कि ये पूरा का पूरा जोड़ एक सौ अस्सी आए, तो उसके लिए क्या तरीका रहेगा, एक सौ अस्सी में पहले से तो तीस निकाल दो, तो एक सौ अस्सी में से अगर हम तीस निकाल देते हैं तो आपके पास क्या बचता है, एक सौ पचास बचता है। अब एक सौ पचास के दो हिस्से कर दो, तो ये तुम्हारे दोनों होने चाहिए पचहत्तर पचहत्तर, है ना, पचहत्तर पचहत्तर होंगे तब इन सबका जोड़ एक सौ अस्सी आएगा, पचहत्तर पचहत्तर और तीस, ओके, इसका जोड़ फिर बनेगा एक सौ अस्सी, तो ये पचहत्तर होना चाहिए, तो यहाँ पे जो अज्ञात कोण है आपका वो पचहत्तर का है, यहाँ पे आंसर आएगा पचहत्तर। और ये त्रिभुज कौन सा हुआ, तीनों न्यून कोण है, पचहत्तर तीस, तो न्यून कोण भी है और ये आपका कैसा हुआ, विषम बाहु भी हुआ, तो न्यून कोण विषम बाहु त्रिभुज, नहीं सम, आपके दो कोण बराबर है ना, तो समद्विबाहु, न्यून कोण त्रिभुज हुआ और ये समद्विबाहु त्रिभुज भी होगा आपका, समद्विबाहु, जब दो ये बराबर आ गए तो समद्विबाहु। ठीक है, आगे इसको देखिए, यहाँ पर आप देख रहे हो कि एक कोण आपका नब्बे डिग्री दिया है, ये आपको नब्बे दिया है, ये तीस दिया है, तो नब्बे और तीस, तो ये कितना होना चाहिए, ये साठ होना चाहिए, तभी यहाँ पे त्रिभुज का तीनों कोणों का जोड़ एक सौ अस्सी होगा, इसको साठ होना चाहिए, साठ तीस और नब्बे जोड़ के हमारा एक सौ अस्सी बनता है, है ना। तो इसी प्रकार ये अगर तीस है, ये नब्बे है, तो ये साठ होना चाहिए। ठीक है, तो हम देख रहे हैं कि ये साठ साठ निकलेंगे ऊपर वाले कोण, ये भी आपका सिक्सटी होगा और ये भी आपका सिक्सटी होगा। ठीक है, सिक्सटी, क्योंकि ये आपका तीस है, ये तीस है, तो अज्ञात कोण क्या हुआ साठ। त्रिभुज का नाम क्या रहेगा, इस त्रिभुज का नाम रहेगा समकोण त्रिभुज। ठीक है, समकोण त्रिभुज।
सो, और इसके अंदर हम क्या बोल सकते हैं, इसकी सारी भुजाएँ भी अलग अलग नाप की होंगी, तो समकोण विषम बाहु त्रिभुज भी हो सकता है। सब सब भुजाएँ इसकी अलग नाप की मिलेंगी। जैसे इसमें भुजाओं के आधार पे देखते हैं तो इसमें दो भुजाएँ बराबर मिलेंगी, समद्विबाहु। इसमें हम बोल सकते हैं विषम बाहु, सारी भुजाएँ अलग माप की होंगी, तो विषम बाहु। ठीक है, तो इसके साथ ये वीडियो यहाँ फिनिश होता है। कोविड के विरुद्ध आपके लिए संदेश है कि कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध लड़ाई में सुरक्षित रहने के लिए आपको मास्क पहनना है। सो एक चीज़ थोड़ा सा रिवाइज करा दो बच्चों। <clears throat> जैसे ये त्रिभुज दिया है, एक चीज़ तो ये याद करो, कोण एक, कोण दो, कोण तीन, तीनों का जोड़, तीनों कोणों का जोड़ कितना होता है, 180 होता है। अगर हम बाहर निकाल दें, ये चार आ गया, तो कोण चार जो होता है वो उसके साथ वाले को छोड़ दो, इन दोनों के जोड़ के बराबर होता है, एक जमा दो। तो अगर जैसे मैं यहाँ बाहर निकाल दूंगी, पाँच कोण लूँगी, तो पाँच किसके बराबर होगा, पाँच होगा एक जमा तीन के बराबर। तो आपको ये देखना है कि किस तरह बाहर निकाला जा रहा है। जैसे मैंने यहाँ निकाला छः, तो कोण छः किसके बराबर होगा, इसको छोड़ दीजिए, दो जमा तीन। ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, ठीक है। और कोण हमारा विषम बाहु का मतलब क्या होता है, सारी भुजाएं अलग, जैसे ये चार पाँच छः, अगर दो भुजाएं बराबर हो गई पाँच पाँच सात, तो ये होगा आपका समद्विबाहु, दो भुजाएं बराबर, और सारी भुजाएं बराबर है सात सात सात, तो ये होगा आपका समबाहु। ठीक है, ये सब आपको हमेशा याद रहना चाहिए। इसके साथ ये वीडियो ओवर करते हैं बच्चों। ये जो रूल मैंने बताया ये ज़रूर ज़रूर याद रखना, क्लास सेवन में ये ज़रूर सीखना आपको। समानांतर रेखा और त्रिभुज की ये चीज़ें ध्यान होनी चाहिए, तभी आप प्रश्न कर पाएंगे अन्य, नहीं तो ज्योमेट्री में वीक हो जाओगे आप लोग। ठीक है, चलो बच्चों, बाय बाय, ध्यान रखिएगा अपना, नमस्कार।